प्यारे बच्चों, पिछले मॉड्यूल में हमने परमाणु संरचना के बारे में पढ़ा और परमाणु की खोज के बारे में किसने बताया था उसके बारे में पढ़ा, तत्व प्रतीक यौगिक अणु कैसे बनते हैं उनके बारे में पढ़ा और डोल्टन का सिद्धांत पढ़ा था। थोड़ा सा रिवाइज करवा देता हूँ। डोल्टन के सिद्धांत में पढ़ा था कि डोल्टन का सिद्धांत रासायनिक संयोजन, द्रव्यमान संरक्षण एवं निश्चित अनुपात संयोजन पर आधारित था। ठीक है, उसमें पढ़ा था कि प्रत्येक पदार्थ परमाणु से बना है, परमाणु अविभाज्य कण है, ऐसा पढ़ा था। ठीक है, तो उसकी कमी ये थी कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन के बारे में नहीं बता पाया और परमाणु की सही से व्याख्या नहीं कर पाया। बाद में डोल्टन के परमाणु प्रतिरूप को आगे बढ़ाने के लिए या आगे परमाणु की व्याख्या करने के लिए एक और वैज्ञानिक आते हैं, नाम होता है थॉमसन। ये वैज्ञानिक थॉमसन परमाणु संरचना को समझाने के लिए अपना एक प्रतिरूप देते हैं जिसे थॉमसन का परमाणु प्रतिरूप कहते हैं। थॉमसन का परमाणु प्रतिरूप। इन्हीं थॉमसन के परमाणु प्रतिरूप का दूसरा नाम होता है plum pudding model. Plum pudding model. तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले थॉमसन ने अपने परमाणु प्रतिरूप में एक बात बताई थी कि परमाणु का जो आकार होता है, परमाणु का आकार बताया दस की पावर माइनस दस मीटर। परमाणु का आकार बच्चों दस की पावर माइनस दस मीटर बताया और कहा कि परमाणु धनावेशित गोला है, परमाणु धनावेशित गोला है एवं इसमें ऋणावेश यानी इलेक्ट्रॉन बिखरे हुए रहते हैं, बिखरे हुए पाए जाते हैं या रहते हैं। ठीक है बच्चों, कि परमाणु का आकार बताया दस की पावर माइनस दस मीटर और कहा कि परमाणु धनावेशित गोला है और इसमें ऋणावेश है वो बिखरा हुआ पाया जाता है। ठीक है, यानी धनावेश परमाणु का जो द्रव्यमान है तो वो इस धनावेश की तरह ही बिखरा रहता है, या परमाणु बाहर है वो इस धनावेश की तरह बिखरा रहता है। और इन्होंने अपने सिद्धांत को समझाने के लिए एक मिठाई ली, प्लम पुडिंग।
ये मिठाई होती है, ये केक की तरह होती है, ठीक है। तो इन्होंने बताया कि जिस प्रकार इस प्लम पुडिंग मिठाई के अंदर जो चॉकलेट होती है या चॉकलेट बिखरी हुई होती है, ये छोटी छोटी जो डोटे हैं ये चॉकलेट बताया, और इन चॉकलेट को कहा कि इन चॉकलेट की तरह ही परमाणु में इलेक्ट्रॉन बिखरे हुए होते हैं, यानी इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है ऋण आवेश, तो ये ऋणावेशित भाग था। यानी परमाणु में जो ऋणावेशित भाग है या ऋण आवेश है वो इस धनायन के मध्य बिखरा हुआ पाया जाता है, और बाकी जो ये ब्रेड वाला भाग बचता है, इस ब्रेड वाले भाग को कहा धनावेश। कि परमाणु में ये धनावेश तो धनावेश होता है, ये इस तरह से बिखरा हुआ पाया जाता है और बीच बीच में ये समान मात्रा में क्या होता है, ऋणावेश होता है। ठीक है, तो एक बार फिर से देखते हैं कि plum pudding model, plum pudding model एक प्लम पुडिंग एक मिठाई है कि इस मिठाई के अंदर जिस प्रकार से चॉकलेट लगी है या चॉकलेट बिखरी हुई है, उसी प्रकार परमाणु में ऋणावेश या इलेक्ट्रॉन होते हैं, और बाकी जो ब्रेड वाला भाग बचता है उस ब्रेड वाले भाग को धनावेशित भाग कहा, या उस ब्रेड वाले भाग को कहा कि इसी तरह से परमाणु में धनावेश बिखरा रहता है। ठीक है बच्चों, इसी सिद्धांत को आगे हम भारतीय संस्कृति के अनुसार देखें तो तरबूज के माध्यम से भी पढ़ सकते हैं कि जिस प्रकार एक तरबूज के अंदर बीज पाए जाते हैं, जिस प्रकार एक तरबूज के अंदर क्या होते हैं, ये बीज होते हैं, उसी प्रकार परमाणु में ऋण आवेश होता है। और ऋण आवेश किस पर होता है, इलेक्ट्रॉन पर। ठीक है, और बाकी जो ये लाल वाला भाग बचता है या लाल भाग बचता है, इस भाग को कहा धनावेश। कि जिस प्रकार ये तरबूज के अंदर ये लाल भाग बिखरा हुआ है, उसी प्रकार धनावेश है, और इसी धनावेश के अंदर ये ऋणावेश है, और ऋणावेश भी धनावेश के समान है। तो बच्चों, इस थॉमसन के परमाणु प्रतिरूप से परमाणु के बारे में हमें ये बात, निम्न बातें ज्ञात हुई। एक नंबर बात कि थॉमसन के परमाणु प्रतिरूप से पता चलता है कि जो परमाणु होता है वो कैसा होता है, विद्युत रूप से उदासीन।
विद्युत रूप से कैसा होता है? उदासीन होता है। ठीक है, क्योंकि देखो थॉमसन ने कहा था कि धनावेशित गोला है, यानी धनावेश बिखरा है और उसके अंदर ऋणावेश है, यानी जितना धनावेश है उतनी मात्रा में क्या है? ऋणावेश है। तो धन आवेश और ऋण आवेश समान मात्रा में है। इस प्रकार परमाणु कैसा गोला हो गया? विद्युत रूप से उदासीन। तो इस मॉडल से ये पता तो लगता है कि परमाणु विद्युत रूप से क्या है? उदासीन है। और इस सिद्धांत की योग्य बातें हैं कि परमाणु का आकार बताया दस की पावर माइनस दस मीटर। तो ये भी इस पर थॉमसन के परमाणु प्रतिरूप की दो खास बातें हैं, महत्वपूर्ण बातें हैं। ठीक है बच्चों, तो दोबारा देखते हैं थोड़ा सा थॉमसन का परमाणु प्रतिरूप। थॉमसन ने सबसे पहले परमाणु का क्या बताया? आकार बताया। आकार बताया दस की पावर माइनस दस मीटर, और कहा कि परमाणु धनावेशित गोला है और उसी के अंदर समान मात्रा में समान मात्रा में क्या फैला रहता है? ऋणावेश फैला रहता है। यानी ऋणावेश इलेक्ट्रॉन पर होते हैं तो इलेक्ट्रॉन फैले रहते हैं। और सिद्धांत को समझाया एक प्लम पुडिंग मिठाई के द्वारा कि जिस प्रकार इस मिठाई के अंदर चॉकलेट फैली रहती है उसी प्रकार ऋण आवेश या इलेक्ट्रॉन होते हैं, और ब्रेड वाला भाग है उस भाग को कहा कि ये धनावेशित भाग है, या उसी पर जिस प्रकार ये ब्रेड फैली है उसी प्रकार परमाणु में धनावेश फैला है। या तरबूज के माध्यम से समझ सकते हैं कि जिस प्रकार पर एक तरबूज के अंदर बीज लगे होते हैं उसी प्रकार परमाणु में ऋणावेश फैला रहता है और बाकी जो लाल भाग है उसी प्रकार धनावेश भाग होता है। ठीक है बच्चों, तो ये दो बातें खास बातें हैं जो इस थॉमसन के परमाणु प्रतिरूप से हमें परमाणु के बारे में ज्ञात होती है। तो कोई वैज्ञानिक सिद्धांत देता है तो कुछ ना कुछ उसकी कमियां रह जाती है। तो बच्चों थॉमसन के परमाणु प्रतिरूप की कमियां थी कि परमाणु के अंदर जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, इलेक्ट्रॉन का सही स्थान नहीं बता पाया। एक नंबर कमी क्या हो जाती है? इलेक्ट्रॉन का सही स्थान नहीं बता पाया। दो नंबर कमी हो जाती है कि अब हमें वर्तमान में पता है कि परमाणु का जो भार होता है वो नाभिक में स्थित होता है। परमाणु का भार नाभिक में स्थित होता है, क्योंकि ये बात हमें रदरफोर्ड ने बताई है। तो डोल्टन का जो प्रतिरूप है वो रदरफोर्ड के परमाणु प्रतिरूप रदरफोर्ड के परमाणु प्रतिरूप की व्याख्या नहीं कर सका। तो प्यारे बच्चों, ये इस थॉमसन के परमाणु प्रतिरूप की दो क्या हो जाती है, कमियां हो जाती है कि एक तो इलेक्ट्रॉन का सही स्थान है नहीं बता पाया, ठीक है, और कहा कि धनावेश बिखरा धनावेश बिखरा हुआ है, लेकिन धनावेश होता है, प्रोटॉन होते हैं, वो नाभिक में होते हैं, तो ये बात इसकी क्या साबित हो जाती है, गलत साबित हो जाती है, ठीक है। लेकिन खास बात यह थी इस सिद्धांत की कि इसके द्वारा हमें यह पता चला कि परमाणु विद्युत रूप से कैसा होता है, उदासीन होता है, और आकार का भी पता चला। तो ये मुख्य बातें थी या उपयोगी बातें थी या परमाणु के बारे में महत्वपूर्ण बातें थी, ठीक है। इस मॉड्यूल से हमें इन दो बातों का ज्ञान होता है। अब थॉमसन के परमाणु प्रतिरूप के अंदर जो कमियां रह गई थी उन कमियों को दूर करने के लिए एक नए वैज्ञानिक आते हैं, नाम होता है रदरफोर्ड। एक बात और बता देता हूं कि ये थॉमसन वही हैं जिन्होंने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। तो इलेक्ट्रॉन के खोजकर्ता पूछे तो प्यारे बच्चों बताना किस किन्होंने की थी, थॉमसन ने। पूरा नाम था जे जे थॉमसन, ठीक है। लेकिन ये जो इलेक्ट्रॉन नाम है ना, ये इलेक्ट्रॉन नाम एक वैज्ञानिक थे स्टोनी, उन्होंने दिया था, ठीक है बच्चों। तो जे जे थॉमसन ने किसकी खोज की थी, इलेक्ट्रॉन की, और नाम किसने दिया था, स्टोनी ने। अब इसी मॉड्यूल को आगे बढ़ाते हुए हम पढ़ते हैं रदरफोर्ड का परमाणु प्रतिरूप।